नमस्कार दोस्तों, आज Buddha Purnima है। जाने समय, पूजा विधि, मुहूर्त, मंत्र, दान, उपाय से जुड़ी सारी डिटेलें। दोस्तों थोड़ा सा डिले हो गया किसी कारणवश जो मैं समय पर नहीं डाल पाई, बहुत ही इमरजेंसी था जिसके लिए मैं समय नहीं दे पाई, लेकिन अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है। शायद ये जो एक तिथि है ये बहुत ही अच्छी है और मैं इसे मिस नहीं करना चाहती थी, जो आप लोगों के साथ ये समय जो है शेयर करना चाहती हूँ। ये जो पूर्णिमा है Buddha Purnima, ये बहुत ही खास है, बहुत ही अच्छा दिन है। और वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि को जो है Buddha Purnima पावन व्रत बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस वर्ष वैकाश वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि जो है 23 मई 2024 दिनांक को मनाई जा रही है और इस समय जो है बहुत ही अच्छी तिथि होती है। दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि को Buddha Purnima का पावन व्रत बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। इस वर्ष वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा जो तिथि है वो 23 मई दिन 2024 बृहस्पतिवार को मनाया जाएगा। यद्यपि बुधवार को दिन में पाँच बज के सत्तावन मिनट से प्रारंभ हो गई थी और 23 मई 2024 दिन बृहस्पतिवार को साय काल छः बजकर इकतालीस मिनट तक ये रहेगी। इसी कारण के उदयकालिक पूर्णिमा तिथि 23 को मनाई गई है और पावन पर्व मनाया जाता है, जो जबकि व्रत की पूर्णिमा जो है वो 22 को ही हुआ था। कहते हैं Buddha Purnima का जो आज का अर्थात 23 मई को ही कर्म जयंती भी मनाई जाएगी। इस दिन विशाखा नक्षत्र दिन में आठ बजकर चौवन मिनट तक व्याप्त रहा। इसके बाद अनुराधा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। प्रबंधन मान औध्यायिक योग व्याप्त रहेगा। सर्वार्थ सिद्ध योग तथा जय योग दिन में आठ बजकर चौवन मिनट के बाद से प्रारंभ होगा। गुरु पूर्णिमा सिद्ध योग सायकाल छह बजकर इकतालीस मिनट तक व्याप्त रहेगा। देव गुरु बृहस्पति एवं दैत्य गुरु शुक्र के साथ वृश्चिक राशि में गोचर के बुध मेष राशि में, मंगल मीन राशि में, नशी अपनी राशि कुंभ में, केतु कन्या राशि में तथा राहु मीन राशि में गोचर करेंगे। दोनों गुरु अर्थात दैत्य गुरु शुक्र एवं देव गुरु बृहस्पति एक साथ वृष राशि में गोचर कर रहे हैं, अतः इस दिन के महत्व को बढ़ा देंगे। कहते हैं शास्त्रों की मान्यता को भगवान बुद्ध का जन्म वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि को हुआ था। साथ ही यह माना जाता है कि वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि को ही ज्ञात की जाती थी, परिनिर्माण हुआ था। इसी कारण से इस दिन पूजा पाठ, यज्ञ, हवन, दान, पुष्प का विशेष महत्व है। शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन किसी भी पवित्र सरोवर में अथवा गंगा यमुना नदी में स्नान करने का, दान पुष्प का करने का विशेष महत्व शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन जल से भरे घड़े, घी, तिल तथा स्वर्ण का दान शुभ फलदायी माना जाता है। इस दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा और रात्रि में चंद्रमा को अर्घ देने की परंपरा है। इस दिन चंद्रमा को अर्घ देने से, पूजा करने से मानसिक शांति तथा घर में धन वैभव की प्राप्ति होती है। इस दिन दान, पुष्प, यज्ञ, हवन, पूजा पाठ, जप तप करने तथा गरीबों को भोजन कराने के साथ साथ गो तथा जानवरों को जल पिलाने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं। भगवान बुद्ध को <clears throat> विष्णु का अवतार माना जाता है, इसलिए इस दिन सात्विकता का विशेष ध्यान देना चाहिए। इस दिन मांस मदिरे का त्याग करना देना चाहिए, ब्रह्मचर्य को पालन करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि भगवान बुद्ध ने वैशाख शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि को ही बोध गया में बोध वृक्ष के नीचे वृद्धत्व ज्ञात को प्राप्त किया था। तभी से यह दिन Buddha Purnima के रूप में मनाया जाता है। भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त करने के बाद खीर पीकर ही अपना व्रत खोला था। इसी कारण से इस दिन भगवान बुद्ध को खीर का प्रसाद जरूर अर्पित करना चाहिए। इस दिन सूर्यदेव कहते हैं, सूर्यदेव का प्रसाद जरूर अर्पित करना चाहिए। इस दिन सूर्य उदय पूर्व जगकर घी की साफ सफाई, घर की पूरे घर की साफ सफाई करके स्वयं को स्नान आदि से पवित्र करके पूजा स्थल पर बैठ जाना चाहिए तथा भगवान विष्णु एवं माता लक्ष्मी की विशेष पूजा करनी चाहिए। इसके लिए भगवान विष्णु एवं माता पार्वती को शुद्ध जल से स्नान कराकर वस्त्र, हल्दी, चंदन, रोली, अक्षत, अबीर, गुलाब, पुष्प, फल की प्राप्ति होती है। कहते हैं अर्पित करके धूप दीप दिखाकर प्रार्थना करें तथा माता लक्ष्मी एवं भगवान विष्णु की आरती करें। सुख समृद्धि के लिए तथा माता लक्ष्मी की कृपा के लिए Buddha Purnima के दिन जल से भरे कलश तथा जो गेहूं, घृत, तेल आदि का दान गरीब अर्थात उन लोगों को करें जिनको इन वस्तुओं का दान देना बहुत ही बहुत ही उत्तम फल की प्राप्ति होती है। साथ ही इस दिन सत्यनारायण व्रत की कथा का कथा करें और रात में माता रानी लक्ष्मी को कमल का पुष्प अर्पित करें तथा माता लक्ष्मी की विशेष पूजा करें। इससे घर में धन धान्य की वृद्धि होती है। उसके बाद संपूर्ण दिन जल अथवा फल पर व्रत रखें। सात्विक रूप से दिन भर भगवान विष्णु एवं माता लक्ष्मी की आराधना करते रहें, मन मंत्रों का जाप करते रहें। शाम को प्रदोष काल में इसी विधि विधान से साथ पुनः पूजा अर्चना करें तथा चंद्रमा को अर्घ दें तथा प्रसाद ग्रहण करें। भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी एवं चंद्रमा के किसी मंत्र का इस दिन जप जरूर कर सकते हैं। भगवान विष्णु का मंत्र है ओम भगवते वासुदेवाय नमः। ये मंत्र बहुत ही सरल और साधारण मंत्र है, बीज मंत्र है भगवान विष्णु का। अगर आप इसका उच्चारण करते हैं तो भगवान विष्णु आपसे प्रसन्न हो जाते हैं। ओम श्री ही क्लीम श्री कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन बल्लभ भाई श्री श्री श्री, आप इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं। ओम श्री महालक्ष्मी नमः, सीधा मंत्र इसका भी जाप कर सकते हैं। बहुत ही सरल, जो भी आपको ठीक और उत्तम लगता है। और एक, एक सरल सा और मंत्र है कि श्री ही श्री महालक्ष्मी नमः, ओम सोम सोमाय नमः। इन मंत्रों में से किसी भी मंत्र का आप जाप कर सकते हैं और जाप करने के बाद स्मरण करके भगवान विष्णु को अर्पित होता है ये दिन और बौद्ध Buddha Purnima मनाई जाती है। तो ये बहुत ही खास दिन था, जो पवित्र दिन था। पूजा अर्चना करके, आराधना करके, आरती करके ये संपन्न होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये आपके लिए बहुत जल्दी में मैंने थोड़ा सा समय आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जो भी आपको देखे लाइक।